Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Asian Paints लिमिटेड की एनालिसिस करेंगे एंड इस वीडियो में देखेंगे कल के दिन मीन्स एट्थ ऑफ नवंबर को किस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न बनाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे हो सकते हैं। तो Asian Paints को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आज के दिन फिर से बड़ा कैंडल बना दिया दो यहाँ पे हॉल्ट करने के बाद। तो एक बात तो तय है, Asian Paints रुक नहीं रहा है। हम लोगों ने जो डिस्कस किया था कल के दिन लेवल, उसे भी इसने ब्रेक कर दिया। ये लेवल हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, नो डाउट इसके नीचे क्लोजिंग नहीं मिला है, लेकिन इसने ये लेवल आज के दिन ब्रेक किया है। ठीक है, तो अब हमारे पास जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल बच चुका है वो है 2800 से लेके, ठीक है, 2800 से लेके लगभग लगभग 2775। ये हमारे पास पच्चीस रुपये का बहुत ही इंपॉर्टेंट जोन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेंज है। बहुत ऊपर से फॉल हो रहा है, अगर इस जोन से ये बाउंस बैक देगा, लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा इसने टाइम स्पेंड किया था ऊपर जाने में, तो हो सकता है अगर इस बार ऊपर जाए तो थोड़ा जल्दी ऊपर की ओर निकल जाए इस तरीके से। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग वेट करिए, ठीक है, वन आवर टाइम फ्रेम पे हम लोग चार्ट को स्विच कर लेंगे। वन आवर टाइम फ्रेम पे चलिए मैं चला जाता हूँ, और वन आवर टाइम फ्रेम पे जब भी डब्लू टाइप पैटर्न मिले, ठीक है, बहुत बार देखे होंगे ये हाई लगाया, ये हाई ब्रेक नहीं हुआ, ये वाला हाई, ये हाई, ये सारे हाई ब्रेक नहीं हो पा रहे हैं। तो जब ये डब्लू टाइप पैटर्न इस तरीके से बनाएगा, अपने हायर हाई को ब्रेक करेगा और लोअर लो लोअर हाई बनाने लगेगा, तब हम लोग एक, एक चीज़ मान के चलेंगे कि अब यहाँ पे चांस है कि ये ऊपर की ओर निकलेगा, ठीक है। या फिर ये इस तरीके से कोई जोन बनाता है और उस जोन को दो तीन दिन बाद ब्रेक डाउन कर देता है, ब्रेकआउट करता है, तो हम लोग समझेंगे कि अब ये ऊपर की ओर निकलेगा। तो एटलीस्ट इस चीज़ का हम लोग को यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो ऐसे सिनेरियो में हम लोग नीचे वाले लेवल्स के आसपास इसने क्लोजिंग तो दे दी है, तो 2800 से लेके 2875 का जो हम लोगों ने लेवल डिस्कस किया है, इस जोन में वेट करते हैं। अगर ये एक दो दिन में इस जोन में आके हम लोगों को, ठीक है, अगर एक दो दिन में हम लोगों को इसी जोन में से ये यहाँ से इस तरीके से बाउंस बैक देता है और यहाँ पे अपर हाई बनाने लगता है, मतलब ये शॉर्ट टर्म में ऊपर की ओर निकलेगा, और कितना ऊपर की ओर निकलेगा तो उसके लिए हम लोग को फिर से चार्ट को थोड़ा रिसेट करता है। अब ये जहाँ पे लगभग लगभग थ्री थाउजेंड के लेवल तक, थ्री थाउजेंड के लेवल तक इसको तेज़ी से जाना चाहिए, थ्री थाउजेंड का लेवल, ठीक है, थ्री थाउजेंड के लेवल तक इसको तेज़ी से जाना चाहिए। तो कल के दिन भी हम लोग को यहीं पे इसके आसपास ही कहीं पे ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है Asian Paints. कोई भी डिसीजन अपने फाइनल एनालिसिस के बाद लेना है। Thank you.